नमस्ते फ्रेंड्स हर हर महादेव जी आज आपको ब्रेड की मिठाई बना के दिखाने वाले हो तो चलो शुरू करते है रेसिपी ये एक मेरे बड़ा पैकेट जो होता है ब्रेड का ये लिया है अब इसको मिक्सी में पीस के ब्रेड क्रम्स पनालें इसके ब्रेड क्रम्स पन गए है ऐसे पूरी ब्रेड के ब्रेड के ब्रेड क्रम्स पन गए है ग्यास का फ्ले मॉन कर लेंगे अधा लीटर दूदे मग्ये में ये डाल देगे और दूद लो फैट है तो इसमें मलाई नहीं तो बेलकिते मलाई डाल दिए अगर अगर फ्रेंड साब के पस मलाई नहीं तो आप चार चमच घी डाल सकते हैं देशी की मैंने घर पे निकली हूँ जो मलाई होती है वो डाल दी हूँ फ्रेंड सकर आप कम क्वांटिटी में बनाना चाहते तो कम भी बना सकते हैं मैं इसलिए जादा मिनारी हूँ कि जैसे एक हफ्ते तक घर बना के रखके खा सकते है अराम से फ्रीज में देते हैं और पर आराम से खा लेते हैं जब मन करा तब निकाल के खाले उसमें से। जैसे करमें के टाइम में तो फ्रीज में रखनानी पड़ती है अगर ज्यादा आप चाहते तो दो चार पीस के बना सकते हैं या फिर आप बनाएंगे तब आपको अच्छी लगेगी तो आप काफी जादा पसंद करेंगे इसको अब यह 300 ग्राम चीनी है हम जाता चीन में ठखाते हैं इसलिए मैं 300 ग्राम डालने हूं आप 100-500 ग्राम भी डाल सकते हैं अग यह लाई चीनी चमच चोटी वाली चमच यह लाई चीनी पाउडर के लिए दूद पहले से उपला हूँ था इसलिए मैंने बॉल आने तक इंदजार ने किया अगर आप कर्चा दूद ले रहे हैं तो बॉल आने तक इंदजार करें और उसके बाद घी डाल सकते हैं अगर अब जो हमने ब्रेड के क्रम्स पनाएं यह राल देंगे इसमें आप ग्यास को मीडियम करके थोड़ा स्लो करके इसको अच्छे से मिला लेंगे आप अब अब बॉल आप अच्छे मिख्स हो गया है अब आप जाइको फ्लेम बन कर दो एक फॉइल पेपर या बटर पेपर लेकर थोड़ा से घी से ग्रीसिंग कर लें इसके तुर्ट बटर में जमाना चाहते हैं तो उसके घी की ब्रीसिंग कर लें तुर्ट गी की ब्रीसिंग कर लें कुए कि और गी कि पुद्ध और टेंचे सिज़ाएं पार किशें शुड़ाना आप से सब्सक्राइब तो कि तो आपकर बॉड़ा अब यह मैंना आदा मिक्स्चर इसमें डाल दिया है आदे से कम थोड़ा सा ही बचा लिया है इसके हम पेड़े या लड़्डु कुछ भी बना सकते हैं कोई भी शेप दे सकते हैं तेस्ट इसका एक जैसा ही होता है आदाम से सजा सकते इसको ज़से सजा सकते हैं कोई भी राइट फूट जो आपको पसंद got a सब्सक्राइब तो यह अधिया हम सेट होने के लिए थोड़े रख देंगे फिर पीशी सकाट के दिखाते हूं तरह प्रीबन इसको 10-15 मिन रखना पड़ेंगा सेट होने के लिए जो बाकी बचे हुए हैं इनको हम पेड़े का कार देदेंगे तो अगर फ्रेंड्स आपके पास को को नैट का जो पाउडर होता है वह है डेसी के टिट पाउडर तो आप वह भी डाल सकते हैं और भी टेस्टी बन जाएंगे पर मेरे पास अभी नहीं है तो पादाम की कत्रन से सजा रही हूं मैं आप चाहें तो पिष्टा या काजू या कुछ भी लगा सकते कोई भी द्राइब फूट जो आपको फसंदो लगा सकते इस पे अगर जैसे गर्मी है तो हम फ्रीज मेर खा सकते हैं अगर सर्दी है तो हम नॉर्मल जो टेंप्रेचर होता है उस पे रखके भी हम एक अफ्ते तक इनको खा सकते हैं तो एक तो हमारी यह पेड़े मिठाई बन गई ब्रैड से और रही मैं बर्फी जावाने के लिए रखिय मिनिट बात दिखाती हुआ है अंद्रा मिनिट हो गई फ्रेंड्स बर्फी को सेट होने के लिए अखी थी मैंने के लिएो अंद्रा झाल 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 प्रेंड्स यहती मेरी आज की रेसिपी ब्रैड की बर्फी की अगर आपको अच्छ लगे तो प्लीज लाइक कर देना और मेरे चनल को सिस्क्राइब कर लेना और फ्रेंड्स आपने अपना की इंदी ताइम निकालके मेरी वीडियो को देखा आपका उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत अबाद नमस्ते फ्रेंड्स हर हर महादेव जी अबाद प्लिख स्क्राइब कर दोल्डाइब कर दो पादने अबादेश।